भयंकर गर्मी से आखिरकार निजात मिली गई। झमाझम बारिश आप देख ही सकते हैं। मेरे यहाँ बहुत तेज़ आज बारिश हो रही है और सारे गमले वगैरह बिल्कुल मैंने बाहर निकाल के रख दिए हैं, जिससे उन्हें अच्छी खासी पानी मिले, क्योंकि बारिश का पानी उनके लिए अमृत होता है। Hello everyone, welcome back again. I hope you doing well. बारिश का मौसम, शुरुआत की जो एक दो बारिश होती हैं वो बहुत ही अच्छी लगती हैं, क्योंकि गर्मी से हमें बहुत राहत मिलती है। लेकिन बारिश जो आती है ना, इसी के साथ साथ कुछ प्रॉब्लम्स भी लेके आती हैं। कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम जो हमें घर और गृहस्थी में फेस करनी पड़ती हैं, आज के ब्लॉग में मैं आपके साथ वो शेयर कर रही हूँ। पहली प्रॉब्लम तो ये है ना, ये जो ढेर सारे डेली कपड़े निकलते हैं उनको सुखाएं कहाँ, और सुखाएं तो फ़ैन में भी सूख जाते हैं, आधे तो मशीन में ही सूख जाते हैं, फिर फ़ैन में भी डाल दो तो सूख जाते हैं। लेकिन इसमें जो स्मेल आने लगती है ना, सीलन की हल्की सी, तो वो स्मेल बहुत बुरी लगती है और ये वार्डरोब में भी रखने के लायक कपड़े नहीं होते हैं। तो इनको धोने का टिप तो मैं यही शेयर आपसे करूंगी कि इसे आप जिस डिटर्जेंट में धोते हैं उसी में धोइए और उसी के साथ-साथ आप उसमें थोड़ा-सा कंफर्ट भी डाल दीजिए। कंफर्ट डालने से ये होता है जो आपके कपड़ों में हल्की-हल्की भीनी-भीनी खुशबू आती रहेगी और जब आप इसे फ़ैन में सुखाएंगे और जैसे ही आपको मौका मिले आप इसे थोड़ी सी धूप लगाकर ही अपने वार्डरोब में स्टोर करें। दूसरी टिप मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। आजकल के देखिए बारिश के मौसम में क्या होता है ना, छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े आ जाते हैं और कुछ छोटे-छोटे वाले जो कॉकरोच जैसे टाइप के कीड़े होते हैं ना, वो हमारी वार्डरोब में भी आ जाते हैं। तो आप अपनी वार्डरोब में कपूर की थैली या ये नैप्थोलिन की जो बॉल आती हैं, ये आप रख सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपसे शेयर करूंगी, देखिए बारिश का मौसम बहुत ही सुहाना होता है। पहली, दूसरी, तीसरी बारिश तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब आसपास के एरिया में कीचड़ होने लगता है, फिर उसको लेकर पैर घर पे आते हैं ना सब लोग, तो वो बहुत ही गंदा लगता है। तो ऐसे में आप अपने मेन गेट पे, दरवाजे में, बाथरूम के पास में, आप जहाँ भर जहाँ भी ज़्यादा पानी वाला काम हो वहाँ पे इस तरीके की मैट्स बिछा सकते हैं। जैसे मैं मेन मेन गेट पे और बाथरूम के आसपास ज़रूर मैट बिछाती हूँ और, और मैं अपनी किचन में भी मैट्स ज़रूर बिछाती हूँ, क्योंकि यहाँ भी पानी का बहुत सारा काम रहता है। नेक्स्ट सबसे बड़ी बारिश की जो प्रॉब्लम रहती है ना, वो ये कीड़े, बारिश के कीड़े बहुत आते हैं। शाम होते ही जैसे लाइट्स जलती हैं वैसे ही ना जाने कहाँ से इतनी सारी फ्लाइंग्स कीड़े सब ये आ जाते हैं। तो उनसे छुटकारा पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन ये छोटे-छोटे जो उपाय हैं इनसे थोड़ा बहुत राहत तो ज़रूर मिल जाती है। जैसे जहाँ भी अ, कीड़े आ रहे हों वहाँ एक जगह की लाइट जलाकर आप प्याज का कटा हुआ टुकड़ा रख दें। घर के अंदर आप कपूर और नीम ऑयल की फ्रेगनेंस कर सकते हैं, इससे भी कीड़े काफ़ी हद तक दूर रहते हैं, इतना ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगी। और ये ट्राई एंड टेस्टेड उपाय है, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। नेक्स्ट, बारिश के मौसम में देखिए बहुत ज़्यादा एक अजीब सी स्मेल आने लगती है और उमस होने लगती है, क्योंकि अधिकतर देखा गया है ना पहली दूसरी बारिश में बहुत उमस हो जाती है। तो इसके लिए आप खिड़की दरवाजे हमेशा आप खोल कर रखिए। जाली वाला गेट है तो आप उसे ज़रूर लगा सकते हैं, इससे क्रॉस वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा रहता है। आपको जो एक गंदी सी स्मेल आती है पूरे घर में सीलन की, वो आपको महसूस नहीं होगी और वेंटिलेशन प्रॉपर बना रहेगा। तो आप जितने भी घर के खिड़की दरवाजे हैं बारिश हो जाने के बाद में आप प्रॉपर खोल कर रखिए। देखिए बारिश जब होती है ना तो हर जगह नमी और सीलन का माहौल हो जाता है। ऐसे में आप अपने सोफ़ा, कारपेट इन सबको क्लीन करने के लिए वैक्यूम का सहारा ले सकते हैं, क्योंकि नमी इतनी ज़्यादा आज मतलब बारिश के मौसम में होती है कि इसमें छोटी-छोटी जो धूल पार्टिकल्स हैं इनको आप आसानी से क्लीन नहीं कर सकते हैं। वैक्यूम अगर आपके पास है तो ये आपका काम आधा कर देता है, क्योंकि इसका सक्शन पावर बहुत तेज़ी से होता है, ये छोटे-छोटे पार्टिकल को भी अच्छे से क्लीन कर देता है। तो अगर आपके पास वैक्यूम है तो आप इसका सहारा लेके आप अपने कारपेट को, अपने सोफ़ा को आप अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। अगर नहीं है तो इसका कारपेट क्लीन करने का एक ब्रश आता है, उसकी मदद से भी आप अपने कारपेट को क्लीन कर सकते हैं।
मैं आपसे और कहना चाहूँगी, आप जब भी ग्रॉसरी लाते हैं तो सबसे पहले ग्रॉसरी आप खुले में मत लें, जो भी टंकियों में और लोकल शॉप्स में सामान होता है वो ना लें, क्योंकि उनमें भी कई बार होता है कि काफ़ी दिनों तक सामान रखा रहता है जिसमें कीड़े लगने का डर रहता है। ज़्यादातर आप लोकल जो ग्रॉसरी शॉप होते हैं उनमें तो आप देख ही सकते हैं ऐसा कि काफ़ी दिन तक वो बल्क में सामान ले लेते हैं और काफ़ी दिन तक स्टोर करके अपनी शॉप पे रखते हैं। फिर उसकी बाद क्या कहते हैं, हम लोग जब लेते हैं तो उसमें बहुत जल्दी कीड़े वगैरह लग जाते हैं। तो इस सीज़न में मुझे लगता है कि इस तरीके से पैकेट वाले सामान को इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, अपने ग्रॉसरी में शामिल करना चाहिए।
एक तो ये सील पैक होते हैं, दूसरी बात ये है इनमें एक्सपायरी वगैरह लिखी रहती है, तो इन सब का भी आप ध्यान दें और उसके बाद ही परचेज़ करें। फिर सामान आ जाने के बाद में आप भी आप अपने किचन में सामान अरेंज करते हैं तब आप उसमें इस तरीके की जो टिक्की होती है ना, पारद टिक्की आती है, ये आप ले सकते हैं। इसको मैंने रैपर में नैपकिन में करके रखा हुआ है, इससे कीड़े नहीं लगते हैं, तो आप इस तरीके से आप रख सकते हैं और इसको खुला भी रख सकते हैं क्योंकि ये कोई हार्म नहीं, आयुर्वेदिक है, कोई हार्म नहीं देता है। तो मैंने बारिश के सीजन में अपनी हर चीज़ में, मतलब जितने भी जितने भी हमारा ग्रोसरी आइटम है उनमें मैंने इस तरीके की पोटली बना।
बारिश के मौसम में देखिए नमी बहुत ज़्यादा हो जाती है और सीलन, नमी और धूप जब नहीं निकलती है तो पूरे घर में आपको एक अजीब सी स्मेल दिखाई देगी, अजीब सी स्मेल। इतनी कभी-कभी तो इतनी भयंकर स्मेल होती है कि आपसे बैठा भी नहीं जाता है। तो ऐसे में आप रूम फ्रेशनर का और तरह-तरह के एसेंशियल ऑयल आते हैं, आप उनका सहारा लेके उनको इस्तेमाल करके अपने घर को, अपने रूम को बहुत हद तक फ्रेश रख सकते हैं। जैसे हम घर के और हिस्सों का ध्यान रखते हैं, उनको साफ़ सुथरा रखते हैं, बाथरूम को भी साफ़ सुथरा रखना उतना ही इम्पोर्टेंट है। बाथरूम की इस मौसम में ना बाथरूम में भी बहुत अजीब सी स्मेल आने लगती है। उससे निजात पाने के लिए आप अक्सर बाथरूम में वाइपर मार कर रखें, टॉयलेट सीट को हमेशा लिड लगा कर रखें और एक अच्छी सी फ्रेगनेंस ज़रूर, एसेंशियल ऑयल ज़रूर आप लगा कर रखें। वॉश बेसिन में भी आप इस नैपथलीन की गोली का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे भी फ्रेश और क्लीन महसूस होता है।
Hello friends, welcome back to my mother's channel. कैसे हैं आप सब? बढ़िया। बाय। कल तो मेरा स्कूल है यार, बहुत दुख हो रहा है।
फ्रेंड्स सो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज की ये टिप्स आपको पसंद आई होंगी और इनके सोल्यूशन भी। तो इसी के साथ आज के ब्लॉग को यहीं पर एंड करूँगी और जाने से पहले एक रिक्वेस्ट है, किसी भी पॉइंट पर अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा, थम्सअप करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।